तो भाई जय हिंद सभी को, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ भाई सारे बच्चे मस्त हैं भाई। तो कल बेसिकली हमने बात करी थी गवर्नर के बारे में, ठीक है। तो कल था हमारा पार्ट वन, हमने बेसिक जो आपका कंपेयर था किसी बीच में आपके union executive and state executive के बीच में हमने कंपेयर पढ़ा था। एंड आपको काफी चीज जो सिमिलर है किसके प्रेसिडेंट की, वो आपको देखने के लिए मिलेंगे कहां पर, आपके गवर्नर के अंदर, ठीक है। चाहे उनका टर्म्स है, चाहे इनका कंडीशन है ऑफिस का, चाहे इनका अपॉइंटमेंट है, ये सारी चीज इंपॉर्टेंट थी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। और हमने कल दो तीन चीज के ऊपर बात करता है बेसिकली जो आपका टेन्योर है किसका, आपके गवर्नर का। तो मैंने आपको चीज बताई थी नॉर्मल जो जनरल टेन्योर है गवर्नर का वो बेसिकली फाइव ईयर का है, बट कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कोई भी टेन्योर फिक्स नहीं है गवर्नर, क्योंकि हमने बच्चे कल एक चीज पढ़ी थी कि जो गवर्नर हैं आपके वो बेसिकली किसके ऊपर, प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट के ऊपर क्या करते हैं बच्चे, काम करते हैं। एक मिनट हम बात करते हैं किसके बारे में कि जो आपके गवर्नर है, कौन आपके जो गवर्नर है आपके बेसिकली इसके ऊपर काम करते हैं आपके pleasure of president, pleasure of president of India के ऊपर काम करते हैं। मतलब जब बात कर रहे हैं हम pleasure of president of India के ऊपर, तो मतलब कहने की बात यह है कि जब आपका सपोज करिए ये आप कौन आपके ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है, कौन आपके ये, कौन आपके ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है, इनका जब तक मन करेगा जब तक गवर्नर अपनी पद पे बने रहेंगे। और याद रखना कि ये अपने जो टेन्योर है, कौन सा इनका जो नॉर्मल टेन्योर है कितना, फाइव ईयर का, इसको कंप्लीट करने के बाद अगर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया चाहते हैं कि भाई साहब ये अपना टेन्योर कंटिन्यू करें तो भाई ये क्या प्रेसिडेंट करवा सकते हैं इसको, ठीक है। तो घुमा फिरा के, तो मतलब अगर किसी भी, एक पॉइंट और था आपका कि कोई भी एक गवर्नर है, सपोज ये कौन आपके, ये गवर्नर है आपके, ठीक है, ये आपके एक से ज्यादा जो स्टेट्स हैं एक गवर्नर हो सकता है, मतलब दो से एक से ज्यादा जो अधिक राज्य हैं उनका एक सिमिलर गवर्नर हो सकता है। और ये किसके आपका सेवेंथ अमेंडमेंट से इसको करा गया था, ये कल हमने इसके ऊपर बात करी थी। एंड भाई जो इनकी जो सैलरी है, कौन सी इनकी इस टाइम जो इनकी सैलरी होगी वो डिवाइड होगी किसके अंदर, इन बोथ स्टेट्स के अंदर, किसके अंदर, इन बोथ स्टेट्स के अंदर डिवाइड होगी, ठीक है। सपोज करो कोई एक पर्सन है आपका, ठीक है, वो यूपी का भी गवर्नर है आपका और आपके बिहार का भी गवर्नर है आपका, ठीक है। अब देखो जो सैलरी डिसाइड होगी कि देखो अब जो ज्यादा स्ट्रॉन्ग स्टेट होगा रेवेन्यू बेस के हिसाब से, कैसे, जो भी स्टेट आपका रेवेन्यू बेस ज्यादा स्ट्रांग होगा उस पे थोड़ा सा बर्डन ज्यादा होगा, और जो थोड़ा सा कम रेवेन्यू जनरेट करता होगा स्टेट उस पे थोड़ा सा कम बर्डन होगा, ठीक है। और ये डिटरमाइन करेंगे कौन, आपके प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। और यहीं पर बच्चे एक लूप था, हमने एक चीज बात करी थी कि वैसे जो गवर्नर है आपके, किसके जो गवर्नर है, इनकी जो भी सैलरी होगी, सैलरी होगी, इनके बेनिफिट्स होंगे, इनकी पर्क्स होंगे, जो भी प्रिविलेज होंगे, कौन डिसाइड करेगा बच्चे आपका, पार्लियामेंट डिसाइड करेगा। कौन डिसाइड करेगा आपका, पार्लियामेंट डिसाइड करेगा। यस और नो, ये पॉइंट क्लियर सभी को? कौन करेगा भाई, पार्लियामेंट डिसाइड करेगा।
शॉर्टेड ये पॉइंट। और कल जब हम बात करें किस बारे में, कंपेयर के बारे में बात करें, किस बारे में, कंपेयर के बारे में बात कर रहे थे। एक बार फिर से हम देख लेते हैं बच्चे आपका। तो जैसे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कहां पर है, आपके यूनियन में है, सेम आपके गवर्नर कहां है, आपके स्टेट के अंदर है आपके, ठीक है। जैसे आपके वाइस प्रेसिडेंट हैं, यहां पर इसका कोई भी जो सिमिलर पोस्ट है वो आपका मेंशन नहीं है आपका। फिर हम बात करते हैं पीएम के बारे में, तो यहां पर आपके चीफ मिनिस्टर हैं आपके, ठीक है, आपका यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है बच्चे आपका, यहां पर आपका स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, ठीक है, और यहां पर आपके अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया है आपके, ये कौन है आपके highest law officer in India, ठीक है, और यहां पर कौन है आपके एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट, क्या है आपके advocate general of state, clear. यही कंपेयर अगर मैं बात करूं तो आपको ये जो कंपेयर है आपको वो यूपीएससी एग्जाम्स में आपको बहुत ज्यादा क्या करेगा बच्चा, आपको हेल्प करेगा, क्या करेगा, बहुत ज्यादा आपको हेल्प करेगा। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं कि जब भी आप आइदर एग्जीक्यूटिव पढ़ रहे हैं, आइदर लेजिस्लेचर पढ़ रहे हैं, आइदर आप जुडिशरी पढ़ रहे हैं, तो आप इनको प्लीज कंपेयर में पढ़ें, ठीक है। आज हमने कल हमने बेसिकली आपके गवर्नर के, गवर्नर के जो टर्म्स हैं इनका, ठीक है, इनका अपॉइंटमेंट है, ठीक है, इनका जो वर्किंग प्रोफेशन है इनका, बेसिकली इसके ऊपर बात करी थी। आज हम बेसिकली बात करेंगे कि गवर्नर के पास कौन-कौन सी पावर है, ठीक है, इसके पास गवर्नर के पास कौन-कौन सी पावर है, और इसको हम ट्राई करेंगे कि हम इसको प्रेसिडेंट के रेस्पेक्ट में भी हम समझने की कोशिश करेंगे भाई, ठीक है। शॉर्टेड। तो ये था आपका पार्ट सिक्स के अंदर है। बेसिकली हमने पढ़ा था कि ये कौन अगर ये कंपोजिशन है किसका, आपका यूनियन, आपका स्टेट गवर्नमेंट का। एक क्या लिख देता हूं एक मिनट इसको, ये क्या है बच्चे, ये है आपका क्या है आपका कंपोजिशन है किसका, आपके स्टेट एग्जीक्यूटिव का, क्लियर। और जब बात कर रहे हो एग्जीक्यूटिव, तो इनका काम क्या है, लॉ को इंप्लीमेंट करवाना। क्या करवाना, लॉ को इंप्लीमेंट करवाना बेसिकली इनका काम है आपका, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं भाई गवर्नर के पावर क्या है, फंक्शंस क्या है, इंपॉर्टेंट है, काफी बार क्वेश्चन आए हैं और आते रहेंगे, तो आपको ये सारी चीज इंपॉर्टेंट ध्यान रखनी है। क्या कह रहा है बच्चे, the governor has the same executive, ठीक है, legislative, financial and judicial authority. कौन सी आपकी judicial authority as the president of India. किसके आपके प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। अगर मैं यहां पर एक बात बताऊं तो आप जैसे आप देख पा रहे हैं, देखो अब हमने क्या पढ़ा कि भाई साहब जो गवर्नर के पास जो पावर है आपकी वो सेम है जैसे आपका एग्जीक्यूटिव हो गया, आपका लेजिस्लेटिव हो गया, आपका जुडिशरी हो गया आपका, एंड आपके फाइनेंशियल हो गया। सेम कैसे बच्चे, same as, same as president of India, same as president of India. But जब हम बात करेंगे किसके बारे में, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के बारे में, तो यहां पर इनके पास एक मिलिट्री पावर है। इनके पास क्या है, इनकी मिलिट्री पावर, और इनकी जो डिस्क्रिशनरी पावर जो है वो भी थोड़ी सी क्या है इनके पास एक्सिस है, क्या है आपकी थोड़ा सा एडवांस है, थोड़ी सी फालतू है किसी आपके प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास। अब देखो यहीं पर एक मैं कंपेयर पढ़ूंगा, हमने एक चीज पढ़ी थी कि जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है आपके, ठीक है, ये कंप्लीट पार्डन, कौन सा भाई, ये कंप्लीट पार्डन कर सकते हैं भाई किसको, आपके सबसे इंपॉर्टेंट डेथ सेंटेंस को, ठीक है, और आपका क्या होता है आपका कोर्ट मार्शल, कौन सा आपका कोर्ट मार्शल को। ये पॉइंट क्लियर सभी को कि जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जब कंप्लीट पार्डन की बात आती है तो उनके पास एक तो डेथ पेनल्टी को बिल्कुल पार्डन करने, बिल्कुल कंप्लीट क्षमा करने की पावर है, और उनके पास दूसरी पावर है जो आपका कोर्ट मार्शल होता है उसको भी रोकने की। बट बट क्या कह रहे हैं, जब हम बात करते हैं गवर्नर के बारे में तो गवर्नर ना तो कंप्लीट डेथ सेंटेंस को भाई स्टॉप कर सकता है, ठीक है, ना वो कोर्ट मार्शल के अंदर कुछ भी इनहेंस कर सकते हैं भाई, ठीक है। तो एड ऑन पावर किसके पास है, आपके प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास थोड़ी सी फालतू पावर है आपके, मतलब ज्यादा पावर, फालतू तो नहीं, ज्यादा पावर है आपकी, ठीक है। However the governor power is restricted, क्या कह रहा है आपका जो गवर्नर की जो पावर है कैसे आपकी, वो थोड़ी सी क्या है आपकी रिस्ट्रिक्टेड है in a several ways compare to that the president, ठीक है। कुछ जो पावर है वो कुछ रिस्ट्रिक्टेड है किसके आपकी, गवर्नर की, किस कंपेयर में भाई साहब के प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के कंपेयर में। सच एज गवर्नर लैक करते हैं प्रेसिडेंट मिलिट्री वाला सीन मैंने बताया था आपका, डिप्लोमेटिक वाला हो गया आपका, एंड जो आपकी इमरजेंसी अथॉरिटी है, इन सब की जो पावर किसके पास है भाई, वो आपके प्रेसिडेंट के पास पावर है। यहां पर गवर्नर का कोई भी रोल नहीं है। क्या कह रहे हैं बच्चे, कोई भी रोल नहीं है आपका। अब जो ये आप इमेज देख पा रहे हैं, यहाँ पर आपके जितने भी आपके गवर्नर्स हैं उनकी हैं, ठीक है, और बीच में ये आपके मैम एंड जो सर हैं कौन, रामनाथ कोविंद, ये आपके यहाँ पर बैठे हुए हैं, और सारे गवर्नर्स या फिर जो एलजी हैं वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रहे हैं आपको, ठीक है। और यहीं से अगर मैं बात करूं तो अपॉइंटमेंट के बारे में बात करें तो भाई जो आपके गवर्नर हैं उनका जो अपॉइंटमेंट है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करते हैं, ठीक है। और याद रखना सेकंड पॉइंट हमने एक चीज बता, कल हमने पढ़ी थी कि जब भी गवर्नर का अपॉइंटमेंट होगा तो उस स्टेट के, जिस भी स्टेट में अपॉइंटमेंट हो रहा है वहां के सीएम से प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया क्या करेंगे, कंसल्ट करेंगे। क्या करेंगे, कंसल्ट करेंगे, ठीक है। कोई भी देखो याद रखना जो गवर्नर है इनका ना तो कोई डायरेक्ट और ना ही कोई इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है बच्चे, ये भी याद रखना, ठीक है। गवर्नर का कोई भी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इलेक्शन नहीं होता है, ठीक है। और इनका कोई भी रिमूवल प्रोसेस भी आपके कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मेंशन, ठीक है, नो Removal process, removal process mentioned in constitution, mentioned in constitution, ठीक है, संविधान के अंदर ये चीज मेंशन भी नहीं है आपकी। यहां तक कोई डाउट किसी को? ये इंपॉर्टेंट टर्म है आपका कि ना तो कोई इनका इलेक्शन मैनर है कोई इनका, ठीक है, जैसे हम देखते हैं प्रेसिडेंट का इलेक्टोरल कॉलेज होता है, यहां पर वो कंसर्न भी नहीं है आपका। एंड सेकेंड चीज जो रिमूवल प्रोसेस है आपका वो भी आपका डिफाइन नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, क्योंकि ये प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट पे काम करते हैं। जैसे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का जो रिमूवल प्रोसेस था बच्चे, वो हमने दो चीज पढ़ी थी, या तो वो रिजाइन दे दें अपना, दूसरा टेन्योर खत्म हो जाए उनका, तीसरा या फिर उनके ऊपर इंपीचमेंट प्रोसेस चले, और वो भी क्या था आपका वॉयलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, एक कंडीशन गिवन थी उसमें। बट जब हम बात करते हैं गवर्नर के बारे में तो या तो ये रिजाइन कर सकते हैं, क्या कहते हैं, रिजाइन कर सकते हैं, या फिर इनका जो नॉर्मल टेन्योर है वो खत्म हो जाए, तीसरा कोई और रिमूवल प्रोसेस आपके कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं मेंशन है बच्चे, ठीक है, यस और नो, क्लियर है सभी को? उम्मीद करता हूं यहां तक सारे जो डाउट होंगे आप या कोई मन में कुछ सवाल उप, उप, क्या कहते हैं उसको, उत्पन्न हो रहे होंगे तो वो आपके खत्म हो गए होंगे भाई यहां से, ठीक है। बात करते हैं सबसे पहले executive power of the governor के बारे में, ठीक है। पहला पॉइंट आप देख पा रहे हैं, the governor makes all the executive decision on the behalf of the state government. कौन सा आर्टिकल बोलते हैं बच्चे? आर्टिकल 166 क्लॉज 1, और प्लीज मार्क करना, ये आपके एग्जाम में पूछा गया है। सेम चीज जब हम बात करते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के बारे में, तो जो भी यूनियन के अंदर कोई भी एग्जीक्यूटिव काम हो रहा है, एक्शन लिया जा रहा है, डिसीजन लिया जा रहा है, तो वो सारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के बिहाफ पे लिए जाएंगे बच्चे। आप देख पा रहे हैं ये एक इमेज आपकी, ठीक है। सेकेंड पॉइंट कह रहा है बच्चे आपका, the governor appoints the chief minister and other cabinet member. कौन कह रहा है? गवर्नर क्या करते हैं बच्चे आपके? अपॉइंट करते हैं किसको? चीफ मिनिस्टर को एंड अदर कैबिनेट मिनिस्टर जो आपके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होते हैं, और they serve at the pleasure of the press governor. Article 164 ये भी आपके यूपीएससी में पूछा गया है, ठीक है। क्या करते हैं भाई? सर्व करते हैं किसके? प्लेजर ऑफ गवर्नर पे। इसी को थोड़ा सा इनहेंस करते हैं और इस चीज को डेप्थ में पढ़ते हैं, कभी आप लूप में फंस जाएं। अब देखिए दो कंडीशन बता रहा हूं मैं किसके बारे में। देखो एक था आपके प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ठीक है, यहां पर हम बात करते हैं किसके बारे में? गवर्नर के बारे में यहां पर हम बात करते हैं। देखिए बच्चे, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के लिए क्या था भाई? ये क्या करते हैं भाई? ये भी अपॉइंट करते हैं। क्या करते हैं आपके? अपॉइंट करते हैं पीएम को एंड जो अदर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है on the recommendation of recommendation of PM, ठीक है। एंड जो आपका नेक्स्ट पॉइंट क्या था, जो पीएम है आपके एंड जो आपके यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हैं वो किस पे? आपके प्लेजर of president of India पे काम करते हैं। बट हमने एक चीज पढ़ी थी कि पीएम को जब तक नहीं हटा सकते जब तक इनके पास मेजोरिटी है। क्या है? जब तक इनके पास मेजोरिटी है और नो? जब तक पीएम के पास मेजोरिटी है जब तक इनको प्रेसिडेंट नहीं हटा सकते। सेम चीज जब हम बात करेंगे किसके बारे में, आपके गवर्नर के बारे में, तो गवर्नर भी क्या करते हैं बच्चे, अपॉइंट करते हैं। क्या करते हैं? अपॉइंट करते हैं किसको? आपके चीफ मिनिस्टर को। एंड जो आपके स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है उसको भी क्या करते हैं, आपके अपॉइंट करते हैं on the behalf of, of chief minister, chief minister के बिहाफ पे बच्चे, ठीक है। एंड जो सीएम है एंड जो आपका स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है ये भी आपके प्लेजर ऑफ गवर्नर पे काम करते हैं। और याद रखना सीएम को जब तक ये रिमूव नहीं कर सकते जब तक इनके पास क्या है, मेजोरिटी है। जब तक इनके पास मेजोरिटी है जब तक इनको भी रिमूव नहीं कर सकते बट याद रखना आपका। क्लियर समझा आपने? प्रेसिडेंट एंड गवर्नर का जो ये काम है आपका काफी हद तक क्या है बच्चे, आपका सिमिलर प्रोसेस है। क्या है आपका सिमिलर प्रोसेस है और नो? ठीक है, शॉर्टेड पॉइंट क्लियर देख पा रहे हैं आपके ये गवर्नर है और ये बंगाल की सीएम आपकी, ठीक है। He may create rule for the efficient execution of the state government work and distribute among the ministers, ठीक है। ये नॉर्मल चीज था आपका और ये भी आपका पूछा गया है आपका यूपीएससी में, ठीक है। एंड लास्ट पॉइंट क्या कह रहा है, he appoints the state advocate general and determine the tenure and condition of the service. तो याद रखना जो आपके advocate general of the state है वो क्या है, आपके हाईएस्ट लॉ ऑफिसर है किसके, आपके स्टेट के। जैसे आपके अटॉर्नी जनरल हैं आपके, वो हाईएस्ट लॉ ऑफिसर किसके, इंडिया के, उनका अपॉइंटमेंट कौन करता है भाई, president of India. Same scenario आपके एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट के लिए भी है कि इनका जो अपॉइंटमेंट है, इनका जो टर्म ऑफ कंडीशन है, इनका जो ऑफिस है, इनका जो भी सैलरी है, पर्क्स एंड प्रिविलेज है भाई, किसको डिटरमाइन करेगा, आपके गवर्नर डिटरमाइन करेंगे। सेम चीज जो भी पावर एंड प्रिविलेज किसकी थी आपकी अटॉर्नी जनरल की पूरे इंडिया के अंदर, सेम चीज एडवोकेट जनरल की पूरी पावर होगी कहां पर, पूरे स्टेट के अंदर। एंड इनका भी कोई भी रिमूवल प्रोसेस यहां पर मेंशन नहीं होगा क्योंकि ये भी प्लेजर ऑफ गवर्नर पे काम करते हैं। कोई डाउट यहां तक? यहां तक कोई डाउट बताओ भाई आपके। Honourable governor, honourable advocate general Haryana, honourable chief minister, ठीक है, देख पा रहे हैं भाई तीनों एक लाइन में आपकी। शॉर्टेड, कोई डाउट? चलिए भाई, और he has the authority to recommend the president of the declaration of state constitutional emergency in case अगर जो स्टेट गवर्नमेंट है आपकी वो कोलैप्स हो जाती है या फिर वो सही से काम नहीं करती है तो वो प्रेसिडेंट को क्या करते हैं, रिकमेंड करते हैं कि आप यहां पर इमरजेंसी लगाएं, यहां पर स्टेट इमरजेंसी लगाई जाए यहां पर, ठीक है आपका, तो इमरजेंसी इन कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। The governor appoint the state election commissioner and establish his term office and working condition as per the article 243 के, और ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया है। क्या कह रहे हैं बच्चे कि जो गवर्नर है बच्चे क्या करते हैं आपके अपॉइंट्स करते हैं किसको, <clears throat> आपके स्टेट इलेक्शन कमिश्नर को, and establish his term of office and working condition. मैंने आपको एक चीज बताई थी कि जो आपका स्टेट इलेक्शन कमीशन है बच्चे आपका, इसका काम क्या है कि जो भी आपकी लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है, जैसे आपका पंचायती राज हो गया, आपका म्युनिसिपैलिटी हो गया, इनका इलेक्शन कंडक्ट कराना, इलेक्टोरल कंडक्ट कराना, सारी चीज जो आपका जो इलेक्शन प्रोसेस है किस मैनर में होना चाहिए, ये सारी पावर किसके पास है, आपके स्टेट इलेक्शन कमीशन के हाथ में है बच्चे आपका, ठीक है। और उसका आर्टिकल क्या है, उसका आर्टिकल 243 के है, और ये आर्टिकल भी भाई आपसे डायरेक्टली आपके एग्जाम में पूछा गया है कि भाई साहब स्टेट इलेक्शन कमीशन का आर्टिकल कौन सा है, तो आर्टिकल 243 के डील करता है किससे, आपके स्टेट इलेक्शन कमीशन से बच्चे आपका, ठीक है। ये मिजोरम का एक इमेज देख पा रहे हैं आप यहाँ पर, यहां तक कोई डाउट तो बताओ भाई। तो याद रखना जो भी पावर अपॉइंटमेंट है किसके, आपके प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास, सेम वही जो सिनेरियो है यहाँ पे गवर्नर का, कहां पर, स्टेट्स के अंदर है आपकी, ठीक है। बात करते हैं legislative power of the governor, ठीक है। The governor has authority to call और dissolve the state legislature based on the advice of state ministerial council which is led by the state chief minister, ठीक है। सभा को बुलाना और सभा को खंड करने की जो पावर है आपकी, ठीक है, वो भी किसके पास है, गवर्नर के पास है। सेम जो चीज थी आपकी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास, सभा को बुलाना, और तो वो वाली कंडीशन आपको बताई जा रही है आपकी, ठीक है। देख पा रहे हैं ये हो गया आपका आपका ये, अ, लेजिस्लेटिव असेंबली आपका, ठीक है। The governor present the state legislature reports of the state finance commission, state public service commission and the comptroller auditor general of India, ठीक है। तो इन सब की जो रिपोर्ट है भाई ये भी किसके पास आती है, आपकी आपकी गवर्नर के पास आती है बच्चे। कोई डाउट यहां तक किसी को, ऐसा और नो, ठीक है। The governor has the authority to address the state legislature at start the first session and where the first session of the each year, ठीक है। जब कभी भी जनरल इलेक्शन होता है तो जो फर्स्ट जो पार्ट जो आपकी जो बैठक होती है उसको भी प्रिसाइड कौन करते हैं भाई, आपके गवर्नर करते हैं, एड्रेस कौन करते हैं, गवर्नर करते हैं। या फिर जो पूरे जो साल का जो कहते हैं सेशन आता है आपके, बजट हो गया, मानसून हो गया, विंटर हो गया, तो जो फर्स्ट सेशन जो बजट सेशन होता है उसका जो सबसे पहला जो एड्रेस करते हैं वो भी आपके गवर्नर करते हैं बच्चे आपके, ठीक है। The governor address the both houses of the state legislature in the joint sitting, ठीक है। अब जॉइंट सिटिंग कब हो सकती है भाई, only only on ordinary bill. Same हमने प्रेसिडेंट के बारे में पढ़ा था कि जब कभी डेडलॉक होता है तो उस कंडीशन में भाई करवाते हैं, सेम यहां पर भी है। एंड ही और she has ability to deliver message to any और बोथ हाउसेस, ठीक है, एज पर आर्टिकल 175, ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया है बच्चे आपका, ठीक है। देख पा रहे हैं ये वाला हो गया।
ठीक है। When the state legislature not in session, the governor has authority to issue the ordinance, ठीक है। ऑर्डिनेंस क्या होता है भाई, जब आपके जो स्टेट लेजिस्लेचर है या फिर जो पार्लियामेंट है आपके, जब वो सेशन में नहीं होती है तो एक इमरजेंसी टाइप ऑफ जो लॉ आता है आपका, बेसिकली प्रेसिडेंट देते हैं सेंटर के अंदर, गवर्नर देते हैं स्टेट के अंदर, तो उसके बारे में बात कर रहा है, वो भी ऑर्डिनेंस है आपका, ठीक है। स्टॉप अटेंड डॉक्टर, ये ऑर्डिनेंस पास वाला सीन है कि एक इमरजेंसी कोई लॉ लेके आना है तो उसके बारे में बताया जाए जब आपका जो लेजिस्लेचर है आपका, जब वो वर्किंग के अंदर नहीं है आपका, ठीक है। And the ordinance must be authorised by the, ठीक है, ये जो आपका टेम्परेरी आपका लॉ है ये ऑथराइज होना चाहिए within the six week of the adoption of, ठीक है, जब ये आपका लोकल जो है आपका, ठीक है, जो ये लॉ है इसको सिक्स वीक के अंदर कम से कम पास होना पड़ेगा लेजिस्लेचर से। और ये आर्टिकल कौन सा आता है आपका टू वन थ्री डील कर रहा है इससे, क्लियर। और ये भी आपका इंपॉर्टेंट है भाई, अच्छे याद रखना है, ये क्या आपका इंपॉर्टेंट है आपका, ठीक है। And governor has the authority to revoke the ordinance at any moment, ठीक है। गवर्नर के पास अथॉरिटी है कि जो, जो ऑर्डिनेंस पास किया है उन्होंने उसको कभी भी रिवोक कर सकते जब उनका मन करेगा। क्लियर है सभी को? यहां तक कोई डाउट तो बताओ भाई, यहां तक कोई डाउट है यस और नो? डन, ठीक है। अब बात करते हैं financial power of the governor के बारे में। पहले आप मुझे ये बताओ जो फाइनेंशियल पावर ऑफ प्रेसिडेंट था वो क्या था? इतना मैं पानी पी लेता हूं फटाफट, आप लोग कमेंट करें और बताएं भाई क्या इसका सही आंसर होगा भाई, बताइए भाई। Financial power of the governor के बारे में बात कर रहा है यहाँ पर, रेडी? हम्म, चलिए भाई बात करते हैं no money measure by table state legislature without governor prior approval, ठीक है, वही मनी बिल वाला है भाई, ठीक है, तो बिना अप्रूवल के वो पास नहीं होगा, तो एक वो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मनी बिल के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। सेकंड पॉइंट क्या है, देखो मनी बिल के बारे में बच्चे एक इंपॉर्टेंट चीज समझना, मनी बिल हमेशा यूनियन में हमेशा लोकसभा के अंदर आएगा आपका, सेंटर के अंदर पार्लियामेंट के बारे में बात करेंगे, और स्टेट में आपका स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर ही आएगा यहाँ पर, ठीक है। राज्यसभा एंड जो आपका काउंसिल है यहाँ पर इसका कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है बच्चे आपका, ठीक है। आपका the governor is charge the state contingency fund, जैसे आपका यूनियन जो कंटिजेंसी फंड होता है आपका बेसिकली उस पर जो कंट्रोल होता है वो प्रेसिडेंट का होता है, और जो स्टेट कंटिजेंसी फंड है यहाँ पर आपके गवर्नर का होता है, ठीक है। इमरजेंसी फंड होता है, he or she is entitled to make advance from the state contingency fund to cover the unforeseen expenses, ठीक है। ये क्या है बच्चे, आपका इमरजेंसी फंड होता है, ये प्रेसिडेंट के पास भी होता है आपके एंड गवर्नर के पास भी होता है। और ये कौन सा आर्टिकल है आपका टू सिक्सटी सेवन, इससे डील कर रहा है किससे, आपके कंटिजेंसी फंड ऑफ स्टेट से डील कर रहा है आपका, सेम आपका यूनियन का भी है आपका। क्लियर सभी को?
ठीक है। Under the supervision of the governor the annual financial statement और the state budget are submitted before the state legislative assembly, article 202, ये भी इंपॉर्टेंट है। जो आपका स्टेट का बजट आता है वो पेश होने से पहले गवर्नर के सामने क्या होता है आपका टेबल पे आता है आपका। वो चीज सेम प्रेसिडेंट के लिए भी थी आपका, सेम आपके गवर्नर के लिए भी है बच्चा आपका, ठीक है। स्टेट बजट के बारे में बात कर रहा है आपका। And the governor appoint the state finance commission for a 5 year term. Same आपका जो फाइनेंस कमीशन है यूनियन के अंदर, उसको प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करते हैं, उसको अपॉइंट करते हैं 5 साल के लिए। And its function the commission examine the financial circumstance of municipality and panchayat, article 243(1), ये भी इंपॉर्टेंट है आपका। तो मैंने बताया था कि जो स्टेट फाइनेंस कमीशन है, बेसिकली जब आपके स्टेट में इलेक्शन होते हैं उसके बाद वो वहां पर भी फंड मैनेज करना, एंड जो आपके डेवलपमेंट के लिए आपके म्युनिसिपैलिटी एंड जो आपके पंचायत है इन सबको फंड प्रोवाइड करने का भी इसके साथ काम है आपका, स्टेट फाइनेंस कमीशन का काम है बच्चे आपका। आर्टिकल कौन सा 243, इलेक्शन कमीशन का 243 के, ठीक है, और इसका 243 आपका। क्लियर? कोई डाउट यहां तक तो बताइए भाई। बाकी जब हम पंचायती राज पढ़ेंगे फिर से तो आपको ये सारी चीज वहां पर फिर से क्विक रिकैप आपको मिल जाएगा आपका, ठीक है। फिर बात करते हैं judicial power of the governor के बारे में। सेम कुछ प्रेसिडेंट की भी है, कुछ यहां पर भी बात करेंगे आपके, ठीक है। Article 161 grant the governor the authority to give pardon है बच्चे आपका, रिप्राइव है, रिस्पाइट है, remission of the of the penalty और suspend, remit and commute the sentence of any person convicted by the court of any offence against any legislation related to the matter in which the state judiciary extend. अब देखो कहने की बात ये, जैसे आपके प्रेसिडेंट के पास कुछ पार्डनिंग पावर्स थी, ठीक है, कि वो भाई किसी के साथ कम करते हैं, किसी के अगर कोई हेल्थ कंडीशन के ऊपर किसी की सेंटेंस को कम कर दी आपकी, हार्नेस वही रही, ये सारी चीज जो है आपकी, ये आपके प्रेसिडेंट साहब के पास भी हैं, ये गवर्नर के पास भी हैं। बट मैंने आपको चाहिए थी आपका एक तो डेथ सेंटेंस को हटाना, ठीक है, एंड जो आपके कोर्ट मार्शल के बारे में ये जो पावर है ये स्पेशली प्रेसिडेंट के हाथ में है, ये यहाँ पर गवर्नर की कोई भी अथॉरिटी नहीं है। तो कह सकते हैं कुछ सर्टेन कह सकते हैं बाउंडेशन है किसके ऊपर, आपके गवर्नर साहब के ऊपर, ठीक है। Governor can not commute the death sentence, governor के पास कोई भी पावर नहीं है कि वो कम्यूट कर दे डेथ सेंटेंस को, ठीक है। ये पावर स्पेशली आपके प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास ही है आपकी, ठीक है। तो इनके पास पावर नहीं है, देख पा रहे भाई फांसी और बिल्कुल बैन है कि इनके पास नहीं है आपका, ठीक है। It consult with the state high court, the governor appoint the post and promote of the district जजेस, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट जजेस का प्रमोशन होगा, उनका ट्रांसफर होगा, ये सारी चीज गवर्नर करते हैं किसके कंसल्ट करके, स्टेट हाई कोर्ट कंसल्ट करके। यहां पर प्रेसिडेंट का कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है। और यही क्वेश्चन आपका NDA टू 2022 में आया था आपका। कौन सा आपका NDA 2 2022 के अंदर ये वाला क्वेश्चन आया था आपका। क्लियर? ठीक है। And the president consult the governor before the appointing the chief justice and जजेस of the relevant state high court. President of India consult करेंगे गवर्नर से जब भी वो आपके chief justice and other जजेस ऑफ हाई कोर्ट को क्या करेंगे, आपके अपॉइंट करेंगे। क्लियर? यहां तक कोई डाउट ऐसा और नो? ठीक है, ये पार्डनिंग पावर आप लोग पढ़ लेना क्योंकि मैंने प्रेसिडेंट के उसमें पढ़ाया था आपको। ठीक है, ये सारी चीज भी आप लोग पढ़ लेना आपका। ठीक है, अब immunities enjoy by the governor क्या कह रहा है बच्चा आपका, no criminal proceeding may brought against the state governor in any court during the full term of office, article 361 clause 2। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है आपके एग्जाम के अंदर कि भाई साहब मैंने आपको चीज बताई थी कि भाई साहब जो प्रेसिडेंट है एंड जो गवर्नर है इनके ऊपर कभी भी जब तक ये सर्विस के अंदर है इनके ऊपर कोई भी क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं चलेगी। हाँ, इनके ऊपर सिविल केस चल सकता है बट दो महीने पहले प्रायर नोटिस इनको देना होगा। ठीक है, तो ये इम्यूनिटी है। And no court has authority to issue any arrest warrant for the governor. Same चीज आपके प्रेसिडेंट के लिए भी है, जब तक इनका टेन्योर चल रहा है इनके ऊपर कोई भी अरेस्ट वारंट इनके ऊपर जारी नहीं किया जा सकता। क्लियर? देख पा रहे हैं, ये वाला हो गया। ठीक है, and during his tenure of office the governor is not a person accountable and answerable to any court of exercise performance his power, article 361। जब तक कोई भी व्यक्ति गवर्नर के पद पे है उसका क्या काम है वो किसी भी कोर्ट के अंदर अकाउंटेबल आंसरेबल नहीं है उसके लिए। क्लियर सभी को? कोई डाउट तो बताओ भाई, यहां तक, यहां तक कोई डाउट तो बताइए भाई। ठीक है, एंड सिविल प्रोसीडिंग चल सकती है भाई, इनको कम से कम टू मंथ प्रायर नोटिस देना होगा। सिविल, अ, क्रिमिनल प्रोसीडिंग नहीं चलेंगी, सिविल प्रोसीडिंग चल सकती है। दो मंथ प्रायर नोटिस है आपका, टू मंथ प्रायर नोटिस इनको देना होगा कि भाई हम आपके ऊपर सिविल प्रोसीडिंग चला रहे हैं। कौन सा आया आपका आर्टिकल 361 क्लॉज 4 के हिसाब से आपका ये। ठीक है, तो यही सब था बच्चे गवर्नर के बारे में। आज आपका गवर्नर कंप्लीट हो गया। कल की क्लास के अंदर हम सीएम को, स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को एंड जो आपके एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट है इन सबको कंपेयर में पढ़ लेंगे। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप सभी को कोई डाउट नहीं रहा होगा। एंड बच्चे याद रखना, कल शाम को 6 बजे शाम को एक बिग लॉन्चिंग है आप लोग के लिए, एक बहुत बड़ा सरप्राइज है। किसके लिए? जो भी आपके एनडीए एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए बच्चे। ठीक है, मिलते हैं आप सभी से कल। जब तक के लिए आपसे अलविदा, जब तक के लिए जय हिंद।